गण्या अपले गाव वरे, हेज आहे खरे, चार फेबुरोरी दोरदार चोविस वासुन सुरू होता है, गाव चलो अभ्यार केंद्रा तिल और राज्या तिल नेध्यान सोबत, भरतिय जनता पार्डी ये ताहे तुम्चा गावी प्रधान मंद्री च्री मरेंद्र मोदी यांसा घ्यून संदेश, आभी ये तोय मुपकावी, लोकरस भेटू, तुम्चा गावी नमस्कार इनविसेन न्यूस की खास पेशकस, खास मुलाकात में आपका स्वागत है दर्शको आगामी लोकसभा चुनाव के मद्यनजर, सभी लगुदिर गदल अपनी चुनावी रणनीती आखने में लगे वे है और उससी बीच भारतिय जनता पार्टी द्वारा गाव चलो अभियान चलाया जा रहा है जिसके विशे में जानकरी लेने के उद्देश्च से आज हमने आमंतरित किया है सुधाकरजी कोड़े इनको जो की नाकपुर ग्रामीन जिला ध्यक्ष है और 2014 से 2019 तक जो की विधाएक रहे है भारतिय जनता पार्टी के वरिष्ट नेता है सुधाकरजी आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियों है तो हमारे सवालों की पिटारे से सबसे पहला सवाल आता है कि गाव चलो अभियान चलाया जा रहा है भारतिय जनता पार्टी द्वारा आगामी लोगसबा चुनाव की मध्यनजर इसके पीछे किस संकलपना क्या है और किस प्रकार की प्रक्रियाकारे अन्वित हो रही है हमारे नापपुर जिल्ले में कम से कम 1500 सइसस्ट गाव है नगर पंचयत नगर परिश्यत सम मिला कर हमारे 2263 भूत होते हमारे राष्ट्रिय नेता हमारे परिवार प्रमुक आधर्णिया नर्यंदर भाय मूदी जी हमेशा कहते है कि भाजब का कारे करता यह जनता से आम आदमी से जुड़ा होगना चीए और इसलिए हमने गाव चुला अभियान हमारे नेतावने दिया था इसमें हर बूत पे हर गाव में एक कारे करता वा जाएगा आधर्णिया नर्यंदर भाय मूदी जी हमारे पंतवाधान महुदा इनकी तो इन्होंने भारत सरकार ने बहुत सारी योजनाए इस देश के लोगों के लिए लाई हुई है सामान्य नागरी को, गरिब नागरी को, कास्तकार हो, सेतकरी हो, महिला हो, मजदूर हो, युवा हो हर क्षत्र में कुछ न कुछ देने का प्रयास, कुछ न कुछ न काफी कुछ देने का प्रयास माननी मूदी जी ने किया है हमारी संकलपना यह है कि कारेकरता गाव में जाया है वो नागरिकों से बात करें उनको योजने है उनका लाब मिला की नहीं मिला लाभन्वित हुए नहीं हुए उने कोई अर्चन है यह सारी चीज़े देखकर मुदी जी का पत्त्र लेकर मोदी जी का एक मेसेड लेकर हमारा कार्य करता हर एक मतदात्वाव से हर एक नागरिक भाई और बहनों से मिलता है जुलता है उनकी परिशानिय समद लेते हैं उनके कब कुछ सुजाव होंगे तो वो भी लेते हैं और हम ये सारी सुजाव सारी कलपना हैं हम केंद्र तक इस बहाने से पहुचा थे और साथ ही साथ हमारा बूथ मजबूत करना हमारा लक्षा है कि हर बूथ पर हम 51 परसने काउन टक के मतदान में लाना इसके लिए भी हम इस साथ साथ में प्रयास करते है जैसा कि गाव चलो अभियान ये जो है नाकपुर के पारट सि से क्यों पारट सिंगा हमने 25 साल बाद पारट सिंगा ग्राम पंजात वहां जीती थे पारट सिंगा नाकपुर जिल्ला का एक स्रद्धास्तान तिर्थक्षत्र है जहां से सारी तरफ अच्छा मेसेज भी जाता है और कोई तो भी एक गाव में मानिया उपमुख्यमंद्र म मिमigne जाना जाते थे वहां काफी काटोड में हमने काफी वहां काम भी बहुत कूछ किया है वहां का डेवलोंप्वें। अच्छा है पारट सिंगा मंदिर का भी डेवलोंप्यट में अच्छा है। तो मन्संतिय पुपमुख्यमंद्र मोहद जिंडेवेंदर पढ़ेंदा साब ने बोला कि चलो मैं पारेट सिंगा जाओंगा इस बहाने वो पारेट सिंगा आया राद भर रुके हजारों हर एक आदमी से मिले उनका उसपूर्त वहां स्वागत हुआ मावा बूथ मीटिंग वी दिवार लेकन हुआ महिलाव का बहुत बड़ा मेलावा हुआ यह सारे चेज़े हमारा पार्टन परसलें देनें दिन कामकाज का एक भागता गाव चलो भ्यान को मानिया देविंदर जी ने बहुत अच्छे तरिके से किया है तो सर देखा जाए तो अधिकांश शेत्र में कॉंग्रेस का वर्चस्व है सीधे तोर पर बोला जाए तो जिल्हा परिशत में भी कॉंग्रेस की सरकार है साथी साथ जो है कामटी विधान सभा शेत्र एम एक हिंगना विधान सभा शेत्र चोड़ा जाए तो कॉंग्रेस के विदायक है इस बार आप ऐसा कौन सा फैक्टर आपके पास है जिससे कि आप भारती जनता पार्टी का जहेंदा वहां लगाएंगे किस कि सत्ता है किस ठंक से बिल्ला परिशद काम करें सारी दुनिया भी जान रहें पूरा जिल्ला पुरिस जान रहें इसलिए उसका कोई असर हमारे उपर नहीं पड़ेगा जिल्ला परुशद काम भी ने कर रहें ब्रश, व्रस्टाचार उसे लिपत है गाई बाटी उनको भी खाड ले आप रस्टाचार से हमने अभी एक बहुत बड़ा अंदुलन मिल किया था उनके एक नेता है कॉंग्रेस के जिनके उपर आरोप निच्चित हुआ है उनके चित्र लगा कर जिल्ला पर चलाना चाहेंगे तो मुझे लगते हैं मेसेश ठीक नह इसका असर उनिये के उपर ज्यादा पड़ेगा दूसरी बात हम संगटन पर विश्वास रखने वाले लोग हैं हमने जब अपना संगटन अभी हर बूत तक हमने अभी गाव चलो अभिहन जुकी है कम से कम हमने सत्रा सो गाव में हमारा कार्य करता वन टूवन जाके आया है हमारा विश्वास संगटन पर है और संगटन काफी मजबूत है को अंग्रेज़ सुष में कहीं नहीं है और साथ साथ यह तो केवल मोदी जी की जादू है मोदी जी की गैरंटी है मोदी जी ने हर घल नल दिया हर का सेती वालों को सेतकरी सन्मान योजना का दर्गत निदी है हर चीज हर चीज घर से लेके खेत तक बच्चों को कामगार मजदूर सभी को अभी तो विश्व कर्म योज ने आई है यह अठा बारा बलूते दार अठा पगड जाती है जो होती है जिसमें छोटे-छोटे धंदे होते फूल माला बनाने वाला हो यहां आपन बोलेंगे व चोटे-चोटे इनको भी मजबूत करने के लिए मानने मुदी जीने विश्व कर्म योजना लाइए यह हमारी योजनाय हमारी योजनाय का नागरिकों को होने वाला डायरेक्ट फाइदा अभी अभी हुआ राम मंदिर जैसा बहुत बड़ा इवेंट इवेंट माना जाए तो हमारे हर एक 140 करोड़ देश्वाशियों का गर्व इस राम मंदिर जैनेवरी को जो पूदिवाली बनाएगे पूरे हिंदुस्तान में वो हमारे लिए निच्चित तोर पर गर्वा गवरनमिक करने वाल लक्षन है यह सारी चीजे लेकर जब मैं स्वायम जब पूरे ना परिशित की बात की एक नेता पर भी आपने इस वक्त तंच कसा सीधे तर पर बोला जाए तो सावनेर विदान सभा शेत्र के सुनिल केदार के शेत्र में जाकर आशिस देशमुख प्रचार कर रहे है गाव चलो अभियान के तहट और वहां पर कॉंग्रेस का काफी बड़ा वर्चस वह है क्योंकि वहां विदान सभा शेत्र के विधायक सुनिल के दार रहे है तो ऐसा कौन सा फैक्टर है जिसको टार्गेट करकर भारतिये जनता पार्टी वह अपना वर्चस वह बना पाई क्या रगता है आपको ग्रामी जिल्ला देख़ा हम कोई फैक्टर पर काम रुपए हमार्या मुदी जी 200-33 रूपए में दे रहे हर चीज देखो सद्क्री सन्मान दीदी में 1,000 रुपए 6,000 रुपए मुदी जी देते, 6,000 रुपए 1,008 जी देवन्दर परणिया अजित दादा देते हर चीज में हम ने क्या महां प्रदान मंत्री आवसिजना के एंतरगत हर एक को घर मिलना चाहिए जो उनको संमान से जीवन जीने के लिए जो जरुद चीजे वो देने का काफी मेहनथ हमारे प्रधान मंत्री महुदे जी हमारे नेता हमारी सरकार कर रहे इसलिए किसका क्या जो रहे इससे मुझे कोई लेन देन ने और आने वाला समय बता देंगा कि कुन ताकत हो रही मुझे लगता है जनता ताकत हो रहे जनता सोच थी और जनता अच्छे काम के लिए अच्छे नेताओं के साथ रहती है अब आते हैं रामटेक लोकसा भाक्योर जो कि है दस सालों से जो है सीवसेना के सांसद रहे है और अब जो है राश्टरवादी कॉंग्रेस पार्टी बीस में शामिल हुए अजिद गुट वाली तो क्या लगता है आपको कि किस प्रकार का समिकरन चेंज हुगा साथी साथ सुत्रों से जानकरी मिली है कि भाजपा प्रदिशा देख्षे चंदरशिकर बावन कुले ने बोला है भारतिय जन्ता पार्टी के कारे करता हूँ कि जोरो सोरो से जो है लोग सब हमें प्रचार करें किस प्रकार कि स्थिती रहेगी क्या समिकरन बदलेगा है सीट में हमारे नेता सद्धिया नर्यंदर भाई मुहदी जी ने हमें आवान किया है कि अपकी बार चार सो पार और इसलिए हम रामटेक कैसे पिछे रहे सकते हैं रामटेक में जो भी संगटने भाज़ा पाके है और मैं जब घुमता हो पूरा जिल्ला मैंने छान लिया है तो मुझे हर एक कारे करता आके बोलता है कि ने भाव अभी दो बार हमने सेना के सेना को भी सारकार किया इस बार कमल का खासदार होना चाहिए तो हम दें मांग किय कि रामटेक लोग सबहें कमल निशान पर लड़ेगी कमल चुन के आएगा और कमल ही आएगा मैं आपको बता देता हूँ जो है साती एक सवाल पर आते हैं काटोल विधान सबा शेत्र के विधायक पूरो मंत्री अनिल देशमुक ने कल प्याज निर्याद बंदी के विशे में आरोप लगा है कि भाजपा कारे करताओ पर प्याज फेका जाए उन्होंने इस वक्त किया क्या प्रतिक्रियाब देना चाहेंगे मैं तो उनका अभिनांदन करता हूँ डाई साल मंत्री थे क्या किया यह तो दुनिया के साथ ने आ गया अब मैं काटोल गया था जाते रहता हूँ वहां की डेवलोप्मेंट डेखता हूँ तो मुझे लगता है कि लोग क्यों एससे लोगों को चून कर देते जि होता है अब जो खूद आज तक 25-25 शाल तक सता में रहने के बावरुजूत जो आम आदमी की समस्या ने समझ पहे है सेटकरी लोगों की समस्या ने सम समस्द पहे है युवा थे लोग अभी सता से बाहर हो गए कि पयाज फे Конे को प्याज को प्याज पर पर के थे संत्रा हो केंदर सरकार का और इंटरनेशनल मार्केट का इक पार्ट होता है। बात अलग है। वह तो अधर नेम नरेंदर मोदी जी और हमारे केंदर में जो हमारी नेता है इतने सैंसिटिव है। कि हर दिन हर चीज किमत और हर विशय पर वह काफी तुम काफी यह रहते यह रहते यह अनि लेश्मुक के बारा पर कुछ लोग जाने दिया राज्जी की सियासी सरगर्मी में अब नाखपूर के विशय में भी जो है अशुक्राव चवहान के भाजपा प्रविश के बाद नाखपूर के भी कुछ लोग कॉंग्रेस के दिगज भाजपा में जाने की तयारी में ऐसी चर्चाय है क्या कहना चाहेंगे मतलब इसका क्या सद्धाइए, जो भी आते होंगे देश को बढ़त ओरी की तरफ लेकर ले जाने के लिए और वि्कास के काम के यह जो भी आने का हम स्वाधत के रहे हैं स्पेस की बात आपने कहिए लेकिन जो है विपक्ष निरंतर आरोप लगा रहा है और एक बात भी बोल रहा है कि जो है कॉंग्रेस फिल्टर होते जा रही है और पूरे जो घोटाले बाज है वह भारतिय जनता पर्टी में जा रहे है ऐसा उनका हमारे स्टुडियो से आप गाव चलो अभियान के जो सभी मतदाताओं को क्या संदेश देना चाहेंगे मैं सभी मतदाताओं को विननती करूंगा कि यह 2024 का चुनाओं यह मानिया नरेंदर भाहिं मोधी जी का चुनाओं नहीं है यह जो चल रहा है यह 2047 का चुनाओं देश अभी अम्रूत काल से बुजर रहा है पचातर साल हमारे आजादी के बाद पूरी हो चुके है आज हम 10 साल पहले हम आर्थिक महासत्ता के दसवे सिड़ी पर खड़े थे मानिया प्रदान मंत्री नरेंदर भाहि मोधी जी और हमारे सारे नेताओं के प्रायसों के बावजुत हम अभी पाच्वी वायदान पर आचुके 2030 तक हम देश की दुनिया की तिसरी आर्थिक महासत्ता होने जा रहे हमारे देश में जो बड़े-बड़ी हमारे कलंकित की घटनायती उसको साप करने का काम आधर ने नरेंदर भाहि मोधी जी ने किया है सारी वस्तुस्तितिया बदल रही है सारा इत्यास नया बन रहा है ऐसे स्तिति में मैं सभी मत दाता हूँ और मेरे कारे करता बंदों को मैं हाद जोड़के आवहन करूंगा कि 2047 के भारत के लिए आप मोधी जी के पीछे खड़े रहे है उन्हें आशरवाद दीजे हर एक कमल का खासदा हर एक महायुति का खासदार आप चुन कर दीजे ये 2047 का एक अलग महासत्ता बनने वाला भारत बनेगा विश्व गुरुत्व के तरब बढ़ने वाला और इसमें आपका योगदान चाहिए वो योगदान आप केवल एक आशिरवात के तहत मानिय मोधी जी को दे ऐसे में प्रार्थना करूंगा आवाल करूंगा धन्यवाद सर दर्शुको जिस प्रकार से हमने नाकपूर के ग्रामीन जिल्ला ध्यक्ष एउन 2014 से 2019 तक जिनों ने दक्षी नाकपूर की कमाल समाली ऐसे विधायक सुधाकर जी कोहले इन से बात की दर्शुको जिस प्रकार से देखा जाए तो 2024 के इलेक्षन में काफी सरगर्मिया अभी से चालू हो चुके है 2024 के लोकसभा चुनाओं के मद्यनजर सभी लगू दिर्गत दलों ने अपनी कमर कसली है जिस प्रकार से डॉक्टर बाबा साब आमेट करने बोला कि लोकतंत्र का राजा ये किसी राणी के पेट से नहीं तो मतदान की पेटी से जन्म लेता है तो दर्शू को इसी प्रकार से ये देखना काफी रोचक रहेगा कि 2024 में किसकी बनेगी सरकार और किसका होगा सुपड़ा साब सभी प्रकार की जानकारी लेने के लिए देख तेरे NBC News मैं था मनिश्टेम रहे और हमारे साथ मोजूद थे सुधाकर जी कोड़े धन्यवाद